बॉम्बे हम लोग पहली प्रिफरेंस देते हैं पर पर जो लोग UPSC की तैयारी करना चाहते हैं सुन लीजिए IIT दिल्ली वर्सेज बॉम्बे मारा हूं मैं दोनों में कोई खास डिफरेंस नहीं मानता हूं हाला कि टॉपर नॉर्मली IIT बॉम में जाता है फिर भी इन्हें IIT B वर्सेज IIT D में थोड़ी चर्चा करना चाहता हूं इस पर अगर आपको बैटर एक्सपोजर चाहिए एक फॉरें में पीछडी करने के लिए अगर आप अबरोर में पीछडी करना चाहते हैं बेटर एक्सपोजर चाहते हैं अपने CV में बैटर IIT लिखवाना चाहते हैं बहुत सारे पॉइंट से 1&1 करके करना चाहते था पहला पॉइंट यह जीत गया पहले पॉइंट में अगर आप बेटर एक्सपोजर चाहते हैं एक्सपोजर चाहते हैं आपने बंबे से इंप्रेशन चाहते है अपने CV का तो IAT Bombay में एक और पॉइंट जुड़ गया आपके CV में IAT Bombay लिखा दिखेगा Exposure Better है वो सरी का बोलते है नाम Better है CV का उसकी Reputation Better है मतलब ज्यादा उसका Attractive होगा लेकिन अगर आप लेकिन अगर आप UPSC के लिए जाना जाना था मैं बोल रहाँ आपको अबर और पीएचडी अबर और पीएचडी के लिए Better Exposure जीत गया एक पॉइंट ये ले गया और अगर आप CV में Better Better CV चाहते हैं For interview, फलाना डिमकाना एक्सेक्टरा परफजिस के लिए तो और आपका नाम रेंकिंग में Bombay ले गया पर अगर आप UPSC से कुछ करना चाहरा है जीवन में माली जी आपको further UPSC की preparation करनी है further अगर आपको NET की preparation के लिए या GATE की preparation पे ज्यादा focus होना है तो क्योंकि coaching institute study material ये सब का सब IAT दिल्ली को preference देता है बहुत सारे coaching institute specifically for UPSC preparation बहुत सारे मेरे बच्चे है एक अंकिता चौधरी है चाहिए टॉप ब्रंटी में आईए IAS में civil services examination में साहिल सांगवान थी हमारी टॉपर थी IAT जैन की वो भी fight की थी तो बहुत सारे लोग है अब साहिल सांगवान को fight करने के लिए उसको IAT से छोड़ के आना पड़ा पड़ा दिल्ली तैयारी करने के लिए अंकिता चोधरी के लिए फायदे हो गया था वो दिल्ली से रहके exposure उसको मिल गया फायदा हो गया उसको थोड़ा सा सबसे ज्यादा है डेली में ऑनलाइन एक्सपोजर बहुत ज्यादा मिलेगा यहां पर आपको इस पिस फिली के में करी सोच लीजिए यहां फैकल्टी डवलप्मंट्र प्रोग्राम में बहुत सासारे डेली के इस्टूडेन आते जितने आपको पढ़ा रहे हैं यह क्या बोते हैं अनूप सर है सुमित सर है है प्रदीप सर इस अभाय टेली से ही हैं तो आयटि डेली से वहां जूर जाते हैं यहां कहीं भी कि इंटर्न की फॉर्म में या ट्रेनी फॉर्म में या पार्ट टाइम जूर जाते हैं उसे इनको टीचिंग एक्सपोजर बेटर मिलता है प्लेटफॉर्स बेटर होने की वज़े से तो आयटी दूसरी में कौन जीता कौन जीता एट डेली जीत गया इस मामलाई में और बहुत स मुथ बंब जीनाय तो वैसे तो डैली भी कम नहीं है बंबें पर बंबें वैटर वेदर प्रवाइड करता है बैटर आपको मतलब अच्छा है बंबें में रहना बेटरा डेली की बजाए गर्ल्स के लिए सेफ भी जादा बंबें बंबें ज्यादा बढ़िया अभी अभी में जीना चाहते हैं अगर आप दो साल अपने जिन्दगी के बीच में गुजारना चाहते हैं उस बेस पे बंबई आपका जीत गया बंबई आपको नंबर देखे जाएगा तो लीविंग के सबसे और कमेंटेशन के साब से घूमने फिर ने युकि साथ में अफकॉर्स बंबई का सबस गोवा है चिल मारने के लिए चिलिंग चिलिंग लाई चीह देख बोवा है पुरे हैं लोना उला फलाना और भी बहुत सारे साथ में स्टेशन से बीचे जैए खुब सूरत है डैल बोर्स बहुत ज्दा परफर करती है रीटी बम में की जो नाइट लाइफ से इंड़ी बोम में और बोंबए और अरॉर वाला था और है उदर मामरा पहोत तकशवा है यह फाइंट इसको मिलता है तो क्या आइडि दिली भी किसी में स्कोर करें कि अईग्यक्त इलेगी को श बताएई बताएई बताएए दिली वालो बताएए पहर दीजए को बढ़ दीजिये कमेंट बक्स को बताईए और किस पॉइंट के अंदर हम दिल्ली को आगे कर सकते हैं, जिता सकते हैं, बैटर कह सकते हैं किस पॉइंट के, मैं एक और पॉइंट डिसकस कर रहा हूँ, that is also a very considerable point, और वो considerable point है, ये state capital है, देश की राजधानी है, अगर देश की राजधानी है और आप future में बसना चाते हैं डेली में, मान लीजिए, बहुत सारे लोग हैं, वो यहाँ जॉब के पर बसे रहना चाते हैं, या जो आसके एरिये के लोग हैं, जैसे हरियाना वाले हैं, राजस्तान वाले हैं, वेस्ट यूपी वाले हैं, यूपी वाले हैं, पंजाब वाले हैं, ये अक्सर इ यो पी से विलाउंग करते हैं जो राज स्थान से विलाउंग करते हैं अब नॉमली खरियान से बॉंबे में रहने के लिए नहीं जाएगा तो अगर आपको पहले ही रुब रू होना उस सहर से पहले ही सहर के वारे खुकूशूरत जगह वाला एरिया है बेहतरीन एरिया आपको कभी विजिट कीजेगा मज़आ जाएगा उस एरिय में तो अगर विश्निटी के एसाब से टेपिटल होने के एसाब से कोई लीए डैली प्रिफरेंसिस बन जाती है किनके हरियाना पंजाब, यूपी, इनके हिसाब से डेली प्रफरेंसेज बन जाती, कई स्टेट के साफ से, और एक और बात है, वो ये, जो हरियाना के हैं, डेली के हैं, रेगुलरले अपने घर जा सकते हैं, यूपी वाले हैं, राजस्तान वाले, आराम से विजिट कर सकते हैं, इस रीजन अं具 चार्छी से बहुत जादा बत्चेतावते हैं, तो अन्गुलरले को जाते हैं, था जूना, बख्राइब सकते हैं, तो इस टूप अंडराम से चार्छा, जेट बात्चा हैं, अनुक्योट्ण की लगाँबार्आउत हैं, पहले एन्वार। इनवार्मैंप को जाते हैं समस्ते उनके लिए आपका डेली जी जाएगा अब इन चॉइसेस के बेस पे आप खुद डिसाइड कर लीजिएगा आपको क्या करना है पर अंतमे मैं बंबे को जिता हूँगा और वो जिताना है प्लेसमेंट के बेसिस पे डाइरेक्ट नौकरी के बेसिस पे सीधी नौकरी चाहिए सीधी नौकरी चाहिए आया सबसे काम का मुद्दा आया रे अभी मैच खताव नहींगा मैच तीन तीन से टाई था तीन तीन से टाई था अब जो जीता है बंबाई क्यों मैंने इसको प्रफरेंस पे उपर डाला है उसकी मुक के बज़े मेन रीजन प्राइमरी रीजन है प्लेसमेंट बॉमबे में डायरेक्ट रिक्रूट मेंट बैटर है स्टूडेंट्सकों अच्छे पैकेज़ेस मिल जाते है प्लेसमेंट सेल जही सीध ही MSC से नौकरी मिल जाती है ये बड़ी भारी बात है बड़ी भारी बात है इस वज़े से और इस कहानी का आज का विनर है कौन बताईए आएटी बंबे ने आएटी दिल्ली से ये मैच चार तीन से जीत लिया है फोर थी से ये मैच जीता इसलिए हमने विजेता बनाया तॉमबे को रखा प्रिफरेंस पे नमबर वन इसी बाप पे बनती है तालिया क्लापिंग्स कॉमरेटलेसन बोलिये तालिया बोले तालिया बोले तालिया बोले इसी बाप